Hello students, welcome to online classes conducted by AmritSeniorSecondarySchool. Students, आज हम अपने सिलेबस का सिक्स्थ लेसन करने जा रहे हैं जिसका नाम है The Punjab A Glimpse. इस लेसन में हमने आज ये पढ़ना है कि किस तरह से पंजाबी लोग जो हैं उनका जीवन जीने का तरीका क्या होता है, वो किस तरह से जीवन जीते हैं। और इस लेसन में एक शॉर्ट स्टोरी भी बताई गई है कि कैसे एक टीचर जिनका नाम था मिस्टर मैथ्यू, वो अपने स्टूडेंट्स को एक पंडाल में लेकर गए। पंडाल को इंग्लिश में हम बोलते हैं पेविलियन। तो वो वहाँ पर लेकर गए अपने स्टूडेंट्स को। वहाँ पर स्टेज सजी हुई थी, कुछ भांगड़ा डांसर्स थे जो पंजाब के अलग-अलग कल्चर को वहाँ पर शो कर रहे थे और बहुत सारे पंजाब के अलग-अलग जगहों की तस्वीर भी उस पंडाल में लगी हुई थी। तो मिस्टर मैथ्यू जो कि टीचर थे, वो अपने स्टूडेंट्स को उन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी दे रहे थे जो पंजाब के कल्चर से रिलेटेड है। पेज नंबर 49 पर यह लेसन दिया गया है। Then let's start. बल्ले बल्ले ओ बल्ले बल्ले। Children, you must have recognized this famous folk dance of Punjab, said Mr. Matthew, pointing at the Bhangra dancers in front of the Punjab Pavilion. बल्ले बल्ले शब्द वहां पर चल रहा था और बच्चों को इस शब्द के बारे में बताते हुए मिस्टर मैथ्यू जो कि टीचर थे, उन्होंने कहा कि बच्चों, आप लोगों ने ये शब्द सुन ही लिया है कि कैसे इस स्टेज पर भांगड़ा डांसर्स चढ़े हुए हैं और वो बल्ले बल्ले शब्द भी गा रहे हैं और आप ये पहचान ही चुके होंगे कि ये लोग भांगड़ा डांस कर रहे हैं। कहाँ? पंजाब के पंडाल के बिल्कुल सामने जो स्टेज लगी हुई थी वहां पर, पेविलियन यानी पंडाल। Yes sir, we saw this folk dance during the Republic Day celebrations this year, replied the children. बच्चों ने जवाब दिया, जी सर, आपने बिल्कुल ठीक कहा, हम ये डांस पहचान चुके हैं, ये हमारे पंजाब का ही एक लोक नाच है। फोक डांस मतलब लोक नाच, जिसको हमने रिपब्लिक डे की सेलिब्रेशंस में भी इस साल देखा था। This dance is full of energy. ये डांस बहुत ज़्यादा ऊर्जा या जोश से भरा हुआ है। ये किसने बोला? ये मिस्टर मैथ्यू बोल रहे थे। किसको? बच्चों को। It shows the great zest for life of the Punjabi, said Mister Matthew. Mister Matthew ने यह भी कहा कि पंजाबियों के जीवन का उत्साह जो है वो इसी डांस से झलकता है। Punjabis are very self respecting and hard working people. Punjabi लोग जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा स्वाभिमानी लोग होते हैं और मेहनती लोग होते हैं। सेल्फ रिस्पेक्टिंग मतलब उन्हें अपनी इज्जत की बहुत ज़्यादा परवाह होती है।
वो स्वाभिमानी होते हैं। They never stretch their hands before anybody for alms. वो किसी के आगे भी अपना हाथ नहीं फैलाते भीख मांगने के लिए। आर्म्स मतलब भीख, स्ट्रेच मतलब फैलाना। They never show their back in the battlefield. युद्ध के मैदान में वो लोग, किन लोगों की बात हो रही है? पंजाबियों की। युद्ध के मैदान में पंजाबी लोग कभी भी अपनी पीठ नहीं दिखाते, यानी वो युद्ध के मैदान से भागते नहीं हैं। The people of Punjab faced all the foreign invasions boldly. Punjabi लोगों ने जो विदेशी हमले हुए हैं हमारे इंडिया या हमारे पंजाब पर, उनका डटकर इन लोगों ने सामना किया है। फॉरेन इन्वेजन्स मतलब विदेशी कब्जा या विदेशी हमला। During the struggle for India's freedom, Punjab gave the country great heroes. जब भारत के आज़ादी की लड़ाई चल रही थी, आज़ादी का संघर्ष चल रहा था, तो पंजाब ने हमारे इस देश को बहुत सारे महान हीरोज दिए हैं। They included such patriots as Lala Lajpat Rai, Bhagat Singh, Sukhdev, Udham Singh, Kartar Singh Sarabha and many others. हमारे पंजाब ने हमारे भारत देश को ये सारे जितने भी नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं, जैसे भगत सिंह, करतार सिंह सराभा, उधम सिंह और भी कई देशभक्त हमारे पंजाब ने ही भारत को दिए हैं। We call Lala Lajpat Rai Sher Punjab and Bhagat Singh Shaheed Azam. हम सभी लाला लाजपत राय को शेर पंजाब कहकर बुलाते हैं और भगत सिंह को हम शहीद आजम बोलते हैं। All these brave sons of Punjab sacrificed their lives for the sake of their motherland. Punjab के इन महान पुत्रों ने अपनी जिंदगियों का बलिदान किया अपने मातृभूमि की रक्षा के लिए। Lala Lajpat Rai died as a result of the brutal lathi charge while he was leading a procession against the British in 1928. Lala Lajpat Rai की मौत हो गई थी 1928 में, जब उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ एक जुलूस निकाला था, तो अंग्रेज सिपाहियों ने लाठीचार्ज किया, डंडे बरसाए थे, जिसकी वजह से लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई। Bhagat Singh, Sukhdev and Rajguru were hanged for raising their voice against the British cruelties. अंग्रेजी हुकूमत के जुल्मों के खिलाफ, क्रुएल्टीज होता है जुल्म, तो अंग्रेजी हुकूमत के जुल्मों के खिलाफ भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु ने आवाज़ उठाई थी, जिसकी वजह से उन्हें फांसी पर लटका दिया गया। हैंग्ड मतलब फांसी देना। Bhagat Singh was then just 26 years old. Bhagat Singh की उस समय उम्र सिर्फ 26 साल थी। You can see the portraits of all these freedom fighters in this pavilion. आप इस पंडाल में इन सारे आज़ादी के जो योद्धा थे, जो फ्रीडम फाइटर्स थे, इनकी तस्वीरें देख सकते हैं। ये कौन किसे बता रहा है? ये मिस्टर मैथ्यू जो कि एक टीचर थे, वो अपने स्टूडेंट्स को बता रहे हैं। उन्हें वो पंजाब के एक पंडाल में लेकर गए थे। Sir, what is this building that has bullet marks all over its walls, asked Chintu. तो उन बच्चों में से एक स्टूडेंट था चिंटू, उसने टीचर से पूछा कि सर ये जो तस्वीर है जिसमें एक इमारत दिखाई गई है, उस इमारत में गोलियों के निशान भी दिखाए गए हैं, ये इमारत कौन सी है? This is the famous Jallianwala Bagh of Amritsar. Here on 13 April 1919 a crowd of around 20,000 people had gathered for a public meeting. Mister Matthew ने चिंटू की बात का जवाब देते हुए कहा कि ये अमृतसर का मशहूर जलियांवाला बाग है, जहां पर 13 अप्रैल 1919 को 20,000 से ज़्यादा लोग इकट्ठे हुए थे आम सभा करने के लिए, आम मीटिंग करने के लिए। They including men, women and children. इनमें मर्द, औरतें और बच्चे शामिल थे। The British General Dyer came there with his rifleman. अंग्रेज अधिकारी जनरल डायर वहां पर आया अपने राइफलमैन के साथ, अपने उन सिपाहियों के साथ जिन्होंने राइफल हाथ में ली हुई थी। He blocked all the exit points. उसने बाहर जाने के सारे रास्ते बंद कर दिए थे। एग्जिट पॉइंट्स यानी बाहर जाने के रास्ते किसने बंद किए थे? जनरल डायर ने। Without giving any warning he ordered his rifleman to fire at the crowd. बिना कोई चेतावनी देते हुए उसने अपने राइफलमैन को बोल दिया कि इस भीड़ को हटाने के लिए इन पर फायरिंग करनी शुरू कर दो। About 1000 people were killed and more than 1500 were wounded. हजार से ज़्यादा लोग मारे गए थे और 1500 से ज़्यादा लोग जो थे वो जख्मी हुए। वाउंडेड का मतलब होता है जख्मी होना। तो उम्मीद है स्टूडेंट्स आपको आज इस लेसन के टू पेजेस अच्छी तरह से क्लियर हो गए होंगे। इंटरेस्टिंग लेसन है ये, पंजाब के बारे में हमें इसमें बहुत कुछ जानने को मिलेगा। और आइए अब हम बात करते हैं होमवर्क की। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस दिए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक, खाली स्थान भरिए। We call dash Sher a Punjab. हम शेर पंजाब किसे बोलते हैं? उनका नाम आपने यहाँ पर लिखना है। सेकंड भी फिलअप है, dash gave the country great heroes. Dash ने इस भारत देश को बहुत सारे हीरोज दिए। किस स्टेट की बात हो रही है उस स्टेट का नाम आपने लिखना है। थर्ड पर this dance is full of energy, who said this. ये बात किसने कही थी कि इस डांस में बहुत ज्यादा ऊर्जा है या ताकत है, जोश भरा हुआ है इस नृत्य में, ये किसने बोला? Write true and false. Fourth number पर है there were Gujarati dancers in the Punjab pavilion. Punjab के जो पंडाल था, पंजाब का जो पंडाल था, उसमें बहुत सारे गुजराती डांसर्स डांस कर रहे थे। क्या ये बात सही है? ट्रू या फॉल्स में आपने आंसर देना है। फिफ्थ पर है हिंदी या पंजाबी में आपने ट्रांसलेशन देनी है। Bhagat Singh was then just 26 years old, इसकी आपने हिंदी पंजाबी दे देनी है। सिक्स्थ पर और सेवन्थ पर दोनों क्वेश्चन है। सिक्स्थ पर है where is the Jallianwala Bagh situated, Jallianwala Bagh कहाँ पर मौजूद है। और सेवन्थ पर है who came in Jallianwala Bagh with his rifleman, अपने राइफल वाले सिपाहियों को लेकर जलियांवाला बाग में कौन दाखिल हुआ। एट्थ पर आपने दी हुई हिंदी या पंजाबी की लाइन की इंग्लिश लिखनी है Video के according, translate into simple English. उसने बाहर जाने के सभी रास्ते बंद कर दिए, उसने बाहर जान दे सारे राह बंद कर दिते। और नाइन्थ पर है टेन डिफिकल्ट वर्ड्स आपने इस Video से लेने हैं और अपनी नोटबुक पर लिखना है। तो उम्मीद है Students आपको लेसन समझ आ गया होगा। इस वर्कशीट को आपने लिखना भी है और फिर याद भी करना है। Thank you.